तो ब्रह्मर्षि डॉक्टर ब्रह्मर्षि पितामह Patriji को आत्म प्रणाम और सभी ध्यान मित्रों को मेरे प्रणाम। मैं ये अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस में शामिल हुई हूँ, इसके लिए मैं अपने आप को सौभाग्यवती मानती हूँ। बहुत मेरा ये सौभाग्य है कि सबसे मिलना हो रहा है। और आज का विषय है त्रिपुरा सुंदरी। तो मैं सनातन काल से जो स्त्री का महत्व है मैं वहां से बताना चाहूंगी। तो ये है कि वो जब सृष्टि हुई नहीं थी, सृष्टि ही नहीं थी, कुछ भी नहीं था, एक सिर्फ एक बड़ा सा वॉइड था, तो यानी महाशून्य जिसको हम कहते हैं वह था। तो उसमें से एक आदि पराशक्ति, एक स्त्री रूप, वहां से देवी का रूप है, आदि पराशक्ति का प्रादुर्भाव हुआ, वहां से उत्पन्न हुआ। उसके बाद जब वो बाहर उसमें से आई, उनमें से फिर तीन पुरुष रूप बाहर, उनमें से ही बाहर निकल आए और वे ही हम कहते हैं ब्रह्मा विष्णु महेश्वर। उनके आने के पश्चात उन, उन्हें अपने अपने ड्यूटीज सौंप दिए गए। फिर उसी पराशक्ति से उस उन्हें आद्या पराशक्ति भी कहते हैं, तो उन्हीं में से और स्त्री मूर्तियां भी तीन स्त्री मूर्तियां आई हैं। तो वे हैं लक्ष्मी, पार्वती, ब्रह्मा की पत्नी सरस्वती, विष्णु की पत्नी लक्ष्मी और शिव की पत्नी पार्वती। ये क्यों ऐसे इन्होंने बांटा है? क्योंकि सृष्टि करने के लिए ज्ञान की आवश्यकता होती है। कोई भी हम नई चीज बनाते हैं तो ज्ञान बहुत जरूरी होता है, तो ज्ञान के लिए सरस्वती को सौंप दिया गया। उसके बाद विष्णु का पालन करना है, पालन करने के लिए खाना पीना, सभी जीवों के लिए Aaahar, ये सब देखना पड़ता है, इसीलिए उन्हें संपदा की आवश्यकता होती है, इसलिए लक्ष्मी को उन्हें सौंप दिया गया। और संहार, शिव जी का काम है संहार। संहार करने के लिए शक्ति की आवश्यकता होती है। शक्ति यानी बहुत, यह पार्वती जी शक्ति स्वरूप हैं। तो इस तरह यह स्त्री का महत्व, यानी मेरा कहने का मतलब यह है कि सृष्टि ही एक स्त्री ने किया है, स्त्री से प्रारंभ हुआ है। तो देखिए स्त्री का महत्व कहाँ तक महत्वपूर्ण हम कहला कह सकते हैं कि एक स्त्री के द्वारा सृष्टि आरंभ हुई है। इस तरह धीरे धीरे ये सब जब हो गया है तो अभी स्त्री, जैसे हम कहते हैं स्त्री, स्त्री में तीन अक्षर हैं, स त र। तो इसमें ऐसा क्यों दिया गया है? क्योंकि स से बनता है सतोगुण, त से बनता है तमोगुण और र से बनता है रजोगुण। ये तीनों गुण स्त्री में पहले से ही स्थित हैं अंदर, लेकिन स्त्री बहुत ही यानी तेज स्वभाव, यानी तेज यानी बहुत ज्ञानवान होती है, ज्ञानवती होती है। इसीलिए जब जिसकी जिस गुण की आवश्यकता होती है तब उस गुण का उपयोग करती है। ऐसा नहीं कि सभी गुण एक ही साथ उभर आए या हमेशा तमोगुण में रहे या हमेशा रजोगुण में रहे या हमेशा सतोगुण में रहे, नहीं, ऐसा नहीं। तीनों गुणों की हमें भी आवश्यकता होती है, लेकिन जब जिसकी जरूरत पड़ती है तभी ही उसी का उपयोग करना चाहिए। तो एक स्वामी जी ने कहा है, रुद्रो नरः उमा नारी तस्मै तस्मै नमो नमः। रुद्र यानी शिवजी नर हैं, उमा यानी पार्वती नारी हैं, इसीलिए मैं प्रणाम करता हूँ। यहाँ पर अर्धनारीश्वर तत्व को बताया गया है, एक दूसरे के पूरक हैं। जब सृष्टि तो ये पूरक हैं तो फिर भी इन्होंने जो शक्तियां हैं, स्त्रियां हैं, उनको ज्यादा महत्व दिया है। जैसे कि ये कहा जाता है पार्वती जी हैं, उनके आज्ञा के बिना शिवजी विष भी ग्रहण नहीं किया था। जब ये हुआ था, समुद्र का मंथन हुआ था, जब हालाहल निकला था तो विष का विष निकला उसमें से आ, तो उन्होंने पार्वती जी की आज्ञा ली उस विष को अपने गले में उतारने के लिए। तो इस तरह पत्नी यानी स्त्री का महत्व वहां से ही शुरू हुआ होता है। वैसे ही लक्ष्मी जी की आज्ञा के बिना विष्णु अपने अवतार नहीं लेते हैं। हर युग में एक एक अवतार उन्होंने लिया है, तो लक्ष्मी की आज्ञा से ही उन्होंने ली है। इसी तरह सरस्वती जी का भी पाल ये किया जाता है, आज्ञा ली जाती है सृष्टि करते समय। तो इस तरह हम कह सकते हैं उस जमाने में भी, यानी उस युग में, कृत युग में भी अनेक ऋषि पत्नियां हैं जो शास्त्रार्थ में बहुत ही निपुण हैं। और जैसे बहन ने कहा था, दया बहन ने कहा था, ये लोपा मुद्रा हैं और अरुंधति हैं, अनुसुईया हैं, गार्गी हैं, मैत्रेयी हैं, ये भी कोई कम नहीं थी। इन इनको भी बहुत बड़ा पीठ यानी आसन मिला हुआ है। तो इतनी उच्च स्तर पर स्त्री रहती थी, तो ऋषिणियां रहती थी, और ज्ञान में भी ये बहुत ही यानी ऋषियों के समान इनको भी ज्ञान प्राप्त था। तो इसके बाद ये और हम जब बाद में आते हैं, जब दू, दूसरे युग में प्रवेश करते हैं, तो अब रामायण त्रेता युग में भी सीता महाज्ञानी थी। तो फिर जब इसमें आते हैं, द्वापर युग में आते हैं, तो द्रौपदी भी महाज्ञानी और कुंती भी महाज्ञानी थी। और कहते हैं कि इन लोगों ने, यानी कुंती और द्रौपदी, ये अमर हैं, यानी इनको मृत्यु होती नहीं है, ये सदैव जीवित रहते हैं, अभी भी हैं। तो ऐसे इनको वर मिला हुआ है, इतने ज्ञानी ये माने जाते हैं। अब जब कलयुग में, जैसे बहन ने बताया कि कुछ समय के लिए स्त्रियों को दबा दिया गया था, बंद कर दिया गया था कुछ आक्रमणों के कारण, कुछ भी हो, फिर भी स्त्री की जो शक्ति है उसको थोड़ा कम कर दिया गया था। तो बाद में जब नाइनटीन सेंचुरी जब स्टार्ट प्रारंभ हुई है, तब तब से ही फिर से पनपना शुरू हो गया है। तभी एक महान कवि ने लिखा है, अबला तेरी यही कहानी, आंचल में है दूध, आंखों में पानी। यानी उस समय स्त्री की दशा ऐसी थी। तो धीरे धीरे वो यानी शक्ति वाली, शक्तिशाली बनती गई, अपने आप को समझती गई। फिर आज का दिन, आज के दिन में स्त्री को हम कह सकते हैं कि ये तो महान शायद बन गई है मेरे ख्याल में। अब जैसे देखिए, दुर्गा को हम आठ भुजाओं वाली या अष्टभुजा कहते हैं, लेकिन आज की स्त्री दस भुजा वाली है। क्योंकि देखिए अभी घर में बच्चों का भी काम करती है, बुजुर्ग रहते हैं उनका भी काम करती है, सब खाना पाना पीना सब करती है, फिर बाहर का भी काम करती है। पुरुष सवेरे चले जाते हैं और रात को थके मांदे घर आते हैं, तो सारा बाजार का काम हो, बाहर का काम हो, कुछ भी हो, इसके अलावा ये काम करते हुए भी अपनी नौकरी दस बजे उन्हें लैपटॉप में बैठना पड़ता है। तो ये सब ये सब काम पूरा करके ही उन्हें दस बजे तक लैपटॉप में वर्क फ्रॉम होम करना पड़ता है, नहीं तो ऑफिस में जाके उस समय तक करना पड़ता है। तो यानी ये हर तरफ से, हर तरफ से हर क्षेत्र में ये काम कर रही है और बहुत ही बढ़िया काम कर रही है और अच्छा नाम भी कमा रही है और बहुत ही उच्च स्तर पर काम करती है ये। तो ऐसे स्त्री का महत्व हम कहते जाएंगे तो बहुत ही बहुत ही लंबा होगा, बहुत ही बड़ा ये एक सब्जेक्ट है स्त्री का।
तो देखिए अभी घर में बड़े लोग होते हैं, उनकी भी सेवा करनी होती है, रात को भी उनको कुछ तेल मसाज करनी होती है, फिर जब मांगते हैं तब कुछ चाय वाय पिलानी होती है, बच्चों, छोटे बच्चों को देखना होता है। फिर ये सब करते हुए भी फिर बाजार बाजार से चीजों को लाना, सामान लाना, ये लाना, वो सब जैसे, और स्कूल में जब पेरेंट टीचर मीटिंग होते तो स्कूल में जाना, वो शिकायतें भी करते हैं टीचर्स और प्रशंसा भी करते हैं, तो दोनों का जवाब देना होता है। यानी मानसिक दृष्टि से भी वो कितनी यानी थक जाती हैं, शारीरिक तो थक थक ही जाती हैं, वो तो सही है, मानसिक दृष्टि से भी थक जाती हैं, लेकिन वह इतनी दृढ़ सुदृढ़ है, यानी अबला नहीं, अभी वो सबला बन गई है। सो बहुत ही अच्छा, अच्छी तरह से वो सब निभा रही है, सब काम कर रही है, सभी कुछ निभा रही है। इसके लिए मुझे बहुत प्रसन्नता होती है। आज आजकल मैं देखती हूँ कुछ लोग इतनी अच्छी तरह सभी तर, सभी ओर से भी सभी कार्यों को बहुत ही सुंदर तरीके से निभा लेते हैं और अच्छी तरह से ये काम चला लेते हैं। जैसे दया बहन ने कहा था, मनुस्मृति में लिखा, मनुस्मृति मनुस्मृति में बताया गया था, बताया गया है कि यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते देवताः तत्र रमन्ते देवताः। तो इसका ये तात्पर्य हुआ कि जहाँ नारी की पूजा होती है वहां देवता वास करते हैं, वहां रहते हैं। लेकिन यहाँ पूजा का अर्थ ये नहीं है कि उसको एक सिंहासन पर बिठा दे और पत्र पुष्प सब लाके उनकी पूजा करे, ऐसी कुछ बात नहीं है। बस सिर्फ प्रेम, प्रेम एवं अपनापन। सिर्फ स्त्री को, स्त्री और कुछ भी नहीं चाहती है, सिर्फ प्रेम चाहती है और अपनापन चाहती है, बस। इन दोनों को अगर ये दोनों अगर उसे मिल जाए तो वो बस अप, अपने आप को पूरी तरह का त्यागशील बन जाती है, वो सब कुछ त्याग देती है, वो अपना सुख, अपनी नींद, अपना भोजन, अपनी भूख प्यास सब त्याग देती है अगर ये दोनों उसे मिल जाए तो। ये रमनते देवता, वहां रमनते, अब देवताओं का भी गुण क्या है? प्रेम। भगवान या देवताओं का गुण में मुख्य गुण उनका प्रेम। तो अब यहाँ पर अगर स्त्री को प्रेम भावना, प्रेम और अपनापन मिल रहा है तो ये तो बात सही है कि देवता तो वहां आएंगे ही आएंगे, क्योंकि प्रेम का वास हो रहा है वहां पे, तो प्रेम के साथ तो देवता रहेंगे ही रहेंगे। तो इस तरह वहां पर हमेशा देवता रहते हैं। तो ये स्त्री, आज की स्त्री ये सब भी पा रही है, किसी प्रकार का क्लेश उसको मन में नहीं रखना चाहिए।
जैसे अभी बलबीर बहन ने कहा है कि मन को प्रसन्न रखने के लिए ध्यान की तो बहुत आवश्यकता है, बहुत जरूरी है ध्यान तो, ठीक है, वो कभी समय निकाल के अपना ध्यान भी करें, और क्योंकि मन में चिंता या कुछ क्लेश पैदा ना हो इसलिए ध्यान की जरूरत होती है। वैसे पत्री सर कहते हैं कि स्त्रियों के लिए ध्यान की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि स्त्री ऑटोमेटिकली वो बहुत ही ध्यानी ज्ञानी है, सिर्फ पुरुष के लिए ध्यान की जरूरत है, ऐसे कुछ स्पीचेस में पत्री सर ने कहा था। तो स्त्री ज्ञानी है, ध्यानी या ध्यान भी करें तो सोने पे सुहागा हो जाएगा उन, उसके लिए, तो यह बहुत बड़ी बात होगी उसके लिए। इसके साथ साथ अभी स्त्री के बारे में महाकवि कालिदास ने कहा है कि कालिदास ने बताया है कि कार्येषु दासी करणेषु मंत्री भोज्येषु माता क्षमया धरित्री। यानी अब जब स्त्री काम करने लग जाती है तो वो हंड्रेड परसेंट अपना यानी अपनी शक्ति हो या अपना ध्यान हो, दिमाग सब उसी में लड़ाती है, दासी की तरह काम करने लगती, जिस काम पे वो लगी है उस काम को एक दासी की तरह वो पूरा कर लेती है, अच्छी तरह पूरा करती है, यानी हंड्रेड परसेंट उसमें रिजल्ट निकलता है। ऐसे और कर्णेशु मंत्री, कर्णेशु मंत्री का अर्थ है जिस तरह अभी राजा राजाओं के दरबार में उनको कोई समस्या आती है तो वो लोग क्या करते हैं, सब मंत्रियों को इकट्ठा करके उनके साथ मंत्रणा करते हैं कि अब इस समस्या को हम कैसे सुलझाया जाए, हम कैसे सुलझाएं। तो एक एक मंत्री एक एक सलाह देते रहते हैं, तो जो सलाह सभी को पसंद है तो उसके अनुसार उस, उस सलाह का पालन किया जाता है। वैसे ही घर में, परिवार में, कुटुंब में कोई समस्या आती है तो पति अकेला सुलझा नहीं सकता है, तो वो स्त्री की जरूरी होती है कि स्त्री भी उसका भाग ले, उसके समस्या में भाग ले और उसके सलाह दे। और स्त्री की सलाह इतनी यानी स्ट्रांग होती है कि वो एकदम जैसे कुशल मंत्री बताते हैं वैसे उसकी सलाह उसका वहाँ उपयोग किया जाता है। तो इस तरह कर्णेशु मंत्री, मंत्री का भी काम वह बहुत बढ़िया तरीके से करती है। इसके पश्चात भोज्येषु माता, अब माता यानी अब जैसे माँ अपने बच्चे को खाना खिलाती है तो वो बीच में उठ जाता है कि खेलने जाना है उसको, इसे उठ जाता है, लेकिन माँ को पता है कि अब इसका पेट नहीं भरा, यानी माँ हमेशा पेट देखती है कि अभी खाली है पेट, तो वो बिठा के फिर कुछ ऐसे ही बातों में उसको लगा के किसी न किसी तरह उसको खिलाती है। वैसे ही घर की जो स्त्री है, कितने भी लोग मेहमान आए, अतिथि आए, रिश्तेदार आए तो सभी कुछ उसी को निभाना पड़ता है। तो वो भी खाना जब भोजन खिलाती है तो माता की तरह सभी का पेट देखकर, सभी की भूख देखकर सभी को खाना खिलाती है। ये वैसे हमारे भारत देश में बहुत ही पुराने जमाने से ही ये आया हुआ है ये कि कोई भी घर आते हैं तो उनको भोजन खिलाए बिना हम बाहर नहीं जाने देते उनको। तो ये हमारी भारत सनातन ये एक ये बन गया है, सूत्र बन गया है हमारे देश में। तो इस तरह जब स्त्री किसी को भोजन कराती है तो पूरा पेट भर के खिलाती है। तो भोज्येषु माता, जब किसी को भी, चाहे वो कोई भी हो, पराया हो या कोई नौकर हो या कोई बाहर का हो या कोई भी हो, कोई पशु पक्षी हो, कोई भी हो, उसको भरपेट खाना खिलाना, खिलाने की बात ही उसके दिल में होती है बात। तो इस तरह वो भोजेशु माता। और आखिर में आता है क्षमया धरित्री, यानी कितनी भी बड़ी गलती कोई भी करे क्षमा कर देती है। क्षमा गुण उसके रक्त में है और प्रेम उसके रक्त में है, ममता उसके रक्त में है, तो वो क्षमा कर देती है। और धरित्री यानी भूमि, भूमि की तरह, जिस तरह भूमि को हम खोदते जाते हैं, खोदते इतने बिल्डिंग बन रहे हैं, इतने बड़े बड़े ये कारखाने बन रहे हैं, तो भूमि को कितना हम खराब विध्वंस कर रहे हैं भूमि को, फिर भी भूमि कितनी सह रही है, सहती है। ऐसे जितनी क्षमा गुण भूमि में है उतना ही क्षमा गुण स्त्री में भी है, चाहे वो कोई भी स्त्री हो, बच्ची हो, बड़ी हो, कोई भी स्त्री हो। तो आज के स्त्री भी हम कह सकते हैं महान है। आज की स्त्री देखिए कितने काम वो निपटा रही है, कितनी क्षमाशील भी है और किसी के साथ व्यवहार भी कितना अच्छा करती है, रिश्तों को निभाना भी कितना बहुत बड़ा काम है। अब रिश्तेदारी में कुछ फंक्शन होता है तो कोई जैसे पति है वो मानते हैं, कहते हैं अब रहने दो, अभी क्या है, जाना क्या है, एग्जाम है, ये है वो है, कुछ ना कुछ, मुझे छुट्टी नहीं है। लेकिन वो जो रिश्तेदार हैं फिर कभी मिलते हैं तो पति को नहीं पूछेंगे कि तुम क्यों नहीं आए, पत्नी से ही पूछेंगे कि तुम लोग क्यों नहीं आए। तो ये जिम्मेदारी पत्नी की होती है कि उसको निभाए, रिश्ते को निभाए। तो ये स्त्री क्या है, कोई कंप्यूटर से भी बढ़कर है ये मेरे ख्याल से। तो इतना काम, इतने रिश्ते निभाओ, इतने काम करो, बड़ों को देखो, बच्चों को देखो, पति को देखो, पति के रिश्तेदारों को देखो, अपने खुद माँ बाप को देखो, अपने बहन भाइयों को देखो, यानी हर तरफ से चारों ओर से इसका रिश्ता बंधा हुआ है और सबको निभाना भी ये अपने धर्म को अच्छी तरह जानती है, बहुत अच्छी तरह सब काम निपटाती रहती है, बहुत अच्छा काम करती रहती है। तो इस तरह आज की स्त्री को तो मैं जय कह दूंगी, क्योंकि आज की स्त्री तो महान है, महान हम कहते हैं। हर जगह में वो उन्नत उन्नत होती जा रही है। अभी कुछ साल पहले जब मैं थोड़ी छोटी थी तो मैं सुना करती थी, अरे वो क्या औरत क्या चलाएगी गाड़ी, औरत थोड़ी चला सकती है, उसमें इतनी ताकत कहाँ है, औरत क्या विमान चलाएगी, वायुयान चलाइए, एरोप्लेन चलाएगी, वो क्या, उसकी शक्ति कहाँ है, उसका दिमाग तो बुद्धू का दिमाग है बस। ये सब मैं सुना करती थी। तो मुझे लगा क्यों नहीं कर सकती औरत, क्या इसमें कौन सी कोई ब्रह्म विद्या बोलते हैं, ब्रह्म विद्या है क्या इसमें? कोई कोई ब्रह्म विद्या नहीं है, ये तो कोई सीखने की बात है। और ऐसा करते करते आज की स्त्री देखिए किस क्षेत्र में नहीं पहुंची। आज एक क्षेत्र का नाम बताया जहां स्त्री नहीं है, हर क्षेत्र में स्त्री का प्रवेश हुआ है, हर जगह में वो अप, और अपना काम दुर्बलता से नहीं, पुरुषों से भी सबलता से कर रही है। इस तरह मैं पुरुषों की अवहेलना नहीं कर रही हूँ, पुरुषों के भी साथ रहना चाहिए, क्योंकि हम कहते हैं ना, एक सफल पुरुष के पीछे एक स्त्री का हाथ होता है, वैसे ही एक सफल स्त्री के हाथ के पीछे पति का या पुरुष का हाथ होता ही है। पुरुष यानी दोनों मिलाकर ही हम बता रहे हैं, स्त्री और पुरुष दोनों अर्धनारीश्वर यानी एक ही है। अभी कौन अलग है इसमें? अर्धनारीश्वर यानी क्या आ, कोई अलग कर सकते हैं या अर्धनारीश्वर कर, नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह आज स्त्री और पति गर्व भी महसूस करता होगा कि आज मेरी स्त्री कितनी एरोप्लेन चला रही है या रॉकेट चला रही है या कुछ। ये हम देखते हैं 26 जनवरी को कितने बड़े बड़े ये मोटरसाइकिलों पर होते हैं, इनका ये सब देख, देखते हैं हम लोग, तो कितना अच्छा लगता है कि मुझे तो गर्व महसूस होता है, बहुत गर्व लगता है मुझे तो कि अरे वाह, आज सचमुच में ये नारी नहीं, ये तो शक्ति स्वरूपी है, शक्ति स्वरूपा। तो इस तरह मैं उन्हें बहुत ही, मैं स्त्री की, आज की स्त्री को मैं बहुत ही प्रशंसा करती हूँ, मैं बहुत चाहती भी हूँ और आगे बढ़े और बढ़े। और जैसे बहन ने कहा है, हमें संस्कार भी देने हैं, वो तो बात बिल्कुल सही है, वो बचपन में हम देते हैं, लेकिन बड़े होने के बाद तो उन्हें स्वयं ही उनको अपना खुद का, खुद को देखना पड़ता है। अच्छा, तो आ, मैं ये बताना चाहती थी कि त्रिपुरा का तात्पर्य क्या है। असल में हम कहते हैं त्रिपुरा यानी तीन लोक हम समझते हैं, तो वो भी है। इसके साथ साथ वैसे 108 इसके ये दिए दिए गए हैं त्रिपुरा के अर्थ तात्पर्य 108 हैं, लेकिन मैं ये सब अभी नहीं बताऊंगी, सिर्फ छह बताऊंगी अभी मैं। तो जैसे ये विष्णु लोक है, ब्रह्मलोक है, शिवलोक है, ये एक त्रिपुरा है।
हाँ, सुनाई दे रहा है ना? मेरी आवाज आ रही है?
हाँ जी।
हाँ जी। और एक है ये इच्छा शक्ति, ज्ञान शक्ति, क्रिया शक्ति। यानी हम जब हम मानव कोई भी काम करने जाते हैं तो पहले इच्छा होती है हमारे दिल में, इच्छा होती है तो इस इच्छा को कैसे पूरा करें, तो इसके लिए हमें ज्ञान की प्राप्ति चाहिए, ज्ञान को प्राप्त करना चाहिए। तो ये ज्ञान शक्ति, तो धीरे धीरे हम सब पता करा लेते हैं और उस ज्ञान को हम प्राप्त कर लेते हैं। उसके बाद क्रिया, क्रिया के रूप में हम उसको कर लेते हैं। इच्छा शक्ति, ज्ञान शक्ति, क्रिया शक्ति, ये इन तीनों को भी त्रिपुरा कहा गया है। और दूसरा है कर्म, उपासना, ध्यान। तो हम पहले कर्मों में डूबे रहते हैं कि हम भलाई करेंगे तो हमें भला होगा, हमें पुण्य मिलेगा, तो सिर्फ कर्म पर ही ज्यादा ध्यान देते हैं, कर्म करते रहते हैं। बाद में कुछ जन्म निकल जाते हैं, फिर बाद में हमें पता चलता है उपासना करनी चाहिए, पूजा, उपासना अर्थात पूजा। तो पूजा में हम कुछ साल बिता देते हैं। ये एक दूसरा ये है चरण है। अब इन दोनों के बाद तीसरा चरण होता है ध्यान, जो पूरा यानी कंप्लीट जिसका ये है हमें मुक्ति मोक्ष मिलने का जो मार्ग है वो ध्यान मार्ग है। उसके लिए हमें पहले कितने जन्मों को लेना पड़ता है, कर्म, उपासना, ध्यान, इनको भी हम त्रिपुरा कहते हैं। और एक है मन, बुद्धि, अहंकार, ये भी, इसको भी हम त्रिपुरा कहते हैं। जैसे पत्री सर ने भी बताया है कि पहले हम मन में ही कई जन्म बिता देते हैं, मन में ही यानी मन से जुड़े रहकर हम कई जन्म बिता देते हैं। उसके बाद धीरे धीरे हमें समझ में आता है कि हमें मन से नहीं अभी बुद्धि से काम करना है। तो कुछ जन्म हम बुद्धि से काम करते हुए हम कुछ जन्म बिता देते हैं। बाद में रहता है, लास्ट में आता है अहम। यहाँ अहं अलग है, अहंकार अलग है। अहम यानी आत्मा, अहम यानी जैसे कहते हैं ना अहम ब्रह्मास्मि, अहम शिवोहम, यानी अहम का अर्थ है आत्मा। तो मन को छोड़कर बुद्धि में आते हैं, बुद्धि को छोड़कर जब हम आत्मा में आते हैं तो हम परिपक्व हो जाते हैं वहां पर। यानी ये तीन, इन तीनों को भी हम त्रिपुरा कहते हैं। और एक नेक्स्ट है जागृत अवस्था और सुप्तावस्था, सुषुप्तावस्था, ये तीनों अवस्थाएं भी त्रिपुरा कहलाते हैं। जब जगे रहते हैं तो जागृत अवस्था होती है, और जब सुप्तावस्था यानी जब सोते हैं हम, तो तब भी हम तो रहते ही हैं, जागृत अवस्था में हम रहते हैं, सुप्तावस्था में भी हम रहते हैं, सपने हम खुद देखते रहते हैं सपने, तब भी हम हैं। सुषुप्तावस्था में हम नहीं रहते हैं, लेकिन हमारी आत्मा जागृत रहती है, हमारी आत्मा देखती रहती है, जगी रहती है। यानी इन तीनों को भी हम त्रिपुरा कहते हैं, इन तीनों अवस्थाओं को भी हम त्रिपुरा कहते हैं। और अंत में है सत चित आनंद। इसमें क्या है कि सत यानी सत्य में रहना, सत फिर चित्त यानी चैतन्य में रहना। तो जब हम सत्य में रह रह कर चैतन्य की बहुत अधिक प्राप्ति कर लेते हैं, चेतना बहुत खूब पर प्राप्त कर लेते हैं, चैतन्य स्थिति को जैसे पार कर लेते हैं, तब आनंद की स्थिति आती है, जिसे हम कहते हैं ब्रह्मानंद है। ब्रह्मानंद यानी क्या है? निर्वाण शरीर, यानी वही अंतिम हमारा लक्ष्य होता है आनंद, ब्रह्मानंद। तो सत चित आनंद, जब हम इनको सबको पार करके ब्रह्मानंद में पहुंचते हैं, वही हमारा अंतिम गोल बनता है, आत्मा का अंतिम लक्ष्य बनता है। तो इन तीनों को भी हम त्रिपुरा ही कहते हैं। त्रिपुरा यानी तीन, तीन पुर। और एक है, ये ललिता त्रिपुरा सुंदरी ने भी बताया है कि त्रिपुरा यानी सिर, सिर यानी हमारा ये गले तक, सिर से लेकर गले तक जो है वो एक लोक है। और गले से लेकर कमरबंद जहां हम बांधते हैं, कटी, कटी बोलते हैं, तो कटी स्थान, तो कमर तक, वहां तक एक लोक है। और जो निचला पैर वगैरह है, निचला भाग है, वो तीसरा लोक है। इन तीनों लोकों को तीन अलग अलग देवियां, जैसे ललिता त्रिपुरा सुंदरी की जो अधिष्ठान देवताएं हैं, वो लोग पालन करते हैं, वो लोग सदा उसकी ओर ध्यान देते हुए, उनकी रक्षा करते हुए, उनको चलाते हुए, उनके कार्य सटीक सही तरीके से उनके कार्य करते हुए जो देवताएं रहती है, इन तीनों लोकों की, यानी मानव के तीन तीन भागों में बटा शरीर तीन त्रिपुरा ही है, वो भी त्रिपुरा ही है। और इन तीन लोगों की जो अधिष्ठान देवता, जो महान, इन तीनों के ऊपर जो देवता है वो ललिता त्रिपुर सुंदरी देवी है। और जो मैंने बताया है वो महाशून्य से निकली आदि पराशक्ति, आद्या पराशक्ति जिसको मैंने बताया है, वही ललिता त्रिपुर सुंदरी है। ललिता त्रिपुर सुंदरी और आद्या पराशक्ति दोनों एक ही है। और ये हमारे ये छह, वैसे ये 108 हैं त्रिपुरा के भाग, लेकिन अभी मैं सिर्फ छह ही बता रही हूँ, समय का अभाव है। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने फिर से मुझे समय दिया है, तो बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। और नमस्कार करती हूँ। Thank you very much ma'am.
Thank you, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद Buddhimati मैम। और जैसा ही कि संगीता मैम ने बोला था कि भी अन्नपूर्णा देवी के रूप में हमने अन्न
हाँ, अन्नपूर्णा, अन्न, अन्न पूर्णा, अन्न बांटना है, अन्न देना है, ये भी अन्नपूर्णा माता का भी यही इच्छा है।
दान।
यानी दिल में पहले हो हमारे, हम ऐसा नहीं कि आ, हम दिखाने के लिए कि हम अन्नदान कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, ऐसा नहीं। हमारे दिल में ये भाव, भावना, भाव भोर होकर हमें देना है अन्न। किसी को हम अन्न दे रहे हैं तो ऐसे जब हम देते हैं तभी अन्नपूर्णा प्रसन्न होती है, तब तक अन्नपूर्णा प्रसन्न नहीं होती है। जब हम अपने दिल से, हृदय से हम जब अन्न बांटते हैं, अन्न देते हैं, गरीबों को हो या किसी को भी, ये जंतु जानवरों को हो या पशुओं या अपने जीव जंतु, कोई भी जीव जंतुओं को हम अन्न दे रहे हैं, पक्षियों को दे रहे हैं, तो ये भी अगर भरपूर दिल पूरे से देते हैं तो अन्नपूर्णा देवी बहुत प्रसन्न होती है। ये भी है। अच्छा, तो फिर अभी मैं विराम चाहती हूँ। <laughs> सभी को मेरे प्रणाम।
Haryana देश हमारा, जहाँ सारा।